नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्षितिज kshitij bhag 2 को पढ़ने वाले हैं हम लोग। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं kshitij bhag 2, यानी सीबीएसई बोर्ड में जो हिंदी का सिलेबस का क्लास टेंथ के लिए चलता है उसको हम लोग देखने वाले हैं और पहले लेसन को देखने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो दसवीं में जो बुक चलती है पद्य खंड, उसका नाम kshitij bhag 2 है, जिसको हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। भाग दो, kshitij bhag 2 में पहला लेसन है पद, जो कि सूरदास द्वारा रचित है। सूरदास द्वारा रचित पद को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले इसको, इसका हम लोग देखेंगे, संदर्भ देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं संदर्भ क्या होगा इसका। संदर्भ में लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यखंड हमारी पाठ्यपुस्तक kshitij bhag 2 के पद नामक पद नामक शीर्षक से उद्धृत है, जिसके रचयिता सूरदास जी हैं। रचयिता, रचयिता और कवि एक ही होते हैं, लेकिन लेखक अलग। अगर आप पद्य खंड कर रहे हैं, यानी जैसे कविता हो गई, दोहा, छंद कोई भी हो गया, तो इसमें आप लोगों को लिखना है कवि या रचयिता, रचयिता, कवि या रचयिता लिख सकते हैं इसमें, ठीक है। लेखक नहीं लिखेंगे। लेखक अगर गद्य खंड कर रहे हैं, अगर आप गद्य खंड कर रहे हैं तो उसमें लेखक लिखा जाता है, ठीक है। लेखक और कवि में या रचयिता में अंतर होता है। लेखक जो है गद्य, कहानियाँ, कहानी इत्यादि को लिखता है, और कवि या रचयिता कविता लिखता है, ठीक है, कविता लिखता है। दोहा भी कविता ही है, काव्य काव्य का ही रूप है। और गीत भी, अगर गीत है कोई तो ये भी काव्य का ही रूप कहा जाएगा, उसको भी कवि कहेंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग पद, जो ये सूरदास का पद है, इसी को देखेंगे। और ये भ्रमर गीत सार से चार पद इसमें ले लिए गए हैं आप, आपके सिलेबस में, तो इसी की व्याख्या हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो व्याख्या हेडिंग डालने के बाद लिखेंगे, अब व्याख्या यहाँ से शुरू करेंगे। तो इसमें क्या है, पहले इसके बारे में समझ लीजिए तो ज़्यादा बढ़िया से समझ में आएगा। इसमें कृष्ण, श्री कृष्ण जी उद्धव को गोपियों के पास एक संदेश भेजे थे। संदेश भेजे थे क्या कि योग योग का संदेश भेजे थे, मतलब भक्ति में लीन हो जाइए, मतलब भक्ति में मन लगाइए। और प्रेम जो गोपियाँ तो कृष्ण से प्रेम करती थी, लेकिन श्री कृष्ण यहाँ न आकर के अपने उनको भेजे थे क्या उद्धव उद्धव को भेजे थे। उद्धव को इसलिए भेजे थे कि गोपियों का विरह थोड़ा सा कम हो जाए, ये योग का संदेश भेज देंगे, इसमें जब लीन हो जाएंगी तो विरह थोड़ा सा कम हो जाएगा। लेकिन हो गया उल्टा, क्योंकि गोपियां तो प्रेम मार्ग को पसंद करती थी और ये जो कृष्ण हैं ज्ञान मार्ग की ओर ले जाना चाह रहे हैं। तो इसी का चित्रण इसमें हुआ है। तो जब जिस समय उद्धव गोपियों के गोपियों के पास आते हैं संदेश लेकर के, तो उसी समय एक भंवरा आ जाता है और इस भंवरे के माध्यम, भंवर भंवरे को माध्यम बनाकर गोपियाँ कहती हैं। भंवरे को मतलब भंवरे को कह रही नहीं कह रही हैं, उद्धव को कह रही हैं, लेकिन भंवरे माध्यम भंवरा को बना करके, ठीक है, जिसको व्यंग कह सकते हैं, व्यंग व्यंग करी है इन पर, उद्धव पर, ताना जिसको कहते हैं, ताना मार, जिसको मार, मारना कहा जाता है। तो चलिए इसको देख लेते हैं। उधौ तुम हो अति बड़भागी, क्या कह रही हैं गोपियां? कह रही हैं उद्धव से। कब कह रही हैं? जब गोपियों के पास उद्धव आए हैं संदेश लेकर के, ज्ञान मार्ग यानी योग, योग के लिए जो संदेश लेकर आए हैं ये उद्धव कि आप लोग योग में मन लगाइए, भगवान में मन लगाइए। तो इस पर गोपियां कह रही हैं उद्धव से। जब ये संदेश उद्धव गोपियों से सुनाए तो गोपियां क्या कह रही हैं, अब सुनिए। उधौ तुम हो अति बड़भागी, गोपियां कह रही हैं कि हे उद्धव तुम बड़े भाग्यशाली हो। लेकिन यहाँ भाग्यशाली कह रही हैं, इसका मतलब सच में भाग्यशाली नहीं कह रही हैं, ये व्यंग कर रही हैं इन पर, ठीक है, व्यंग कर रही हैं। कहने का मतलब उधौ तुम हो अति बड़भागी, तुम भा, बहुत भाग्यशाली हो। इसका मतलब ये सच में नहीं कह रही हैं कि भाग्यशाली हो, ये व्यंग कर रही हैं। कहने का मतलब तुम भाग्यशाली नहीं हो, दुर्भाग्यशाली हो, ये इसका मतलब ये हो जाएगा, ठीक है। उधौ तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी।
अपरस, अपरस का यहाँ दो अर्थ हो जाएगा। अगर अ प्लस परस करेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि स्पर्श से, स्पर्श रहित, स्पर्श नहीं कर पाए। अगर अप प्लस रस करेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा प्रेम से रहित, ठीक है। तो अपरस रहत स्नेह तगा थे, तगा मतलब धागा, नाहिन मन, मन अनुरागी, तुम प्रेम रूपी, प्रेम रूपी धागा के साथ रहे फिर भी उसको स्पर्श नहीं कर पाए। क्या होगा? तुम इस प्रेम रूपी धागा के साथ रहकर भी तुम इस धागे को स्पर्श नहीं कर पाए। नाहिन मन अनुरागी, और तुम्हारा मन इसमें अनुरक्त नहीं हो पाया, अनुरक्त नहीं हुआ। पुरैन पात रहत जल भीतर, यहाँ पुरैन का मतलब हो जाएगा कमल, पात का मतलब हो जाएगा पत्ता उसका, कमल का। रहत रहता है, जल भीतर मतलब जल के भीतर या जल के अंदर, ठीक है। पुरैन पात रहत जल भीतर, कमल का पत्ता हरदम जल के अंदर ही रहता है। ता रस देह न दागी, और जल के अंदर रहने पर भी उस पर जल का कोई दाग नहीं लगता है। वही हाल तुम्हारी है, उद्धव, उद्धव को कह रही हैं, उदाहरण के द्वारा उद्धव को बत, बता रही हैं, ठीक है, कि जिस प्रकार से कमल जल के भीतर ही भीतर रहता है, कमल का पत्ता जल के भीतर ही रहता है, लेकिन तारस देह न दागी, उस पर उसका जल का दाग नहीं लगता है। ज्यों जल माह, ज्यों जल माह तेल की गागर, बूंद न ताको लागी। जिस प्रकार से जल माह तेल की गागर, जल माह तेल की गागर, तेल से लिपटी गागर, गागर मतलब जो होता है मिट्टी का बना बर्तन होता है, गगरी गागर कहते हैं उसको। तेल से सना हुआ गागर या तेल जिस पर तेल एकदम तेल पूरा लगा हो गागर पर, बूंद न ताको लगे, उस पर जल, जल की बूंदें गिराएंगे और जल की बूंदें उस पर टिकेंगी नहीं, हट जाएंगी, गिर जाएंगी। वही हाल तुम्हारा है कि कृष्ण के साथ रह कर के भी तुम्हारे अंदर उनका कोई भी गुण नहीं आया है।
प्रीत नदी में पाँव न बोरियों, ये प्रीत नदी, प्रेम की नदी में तुमने पाँव न बोरे, अपना पाँव नहीं बोरा, अपना पाँव नहीं इस नदी में नहीं डाला। दृष्ट न रूप परागी, और तुम्हारी नज़र इस प्रेम जो मतलब कृष्ण को बता रहे हैं कि इस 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 चीज़ पर तुम्हारी नज़र ही नहीं गई। सूरदास अबला हम भोरी, सूरदास जी कह रहे हैं कह रहे हैं कि गोपियाँ उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव, हम तो अबलाएं हैं, स्त्रियां, हम स्त्रियां क्या हैं। सूरदास अबला हम भोरी, सूरदास जी कह रहे हैं कि गोपियाँ क्या कह रही हैं उद्धव से कि उद्धव अबला हम भोरी, हम तो भोली भाली अबला हूँ, औरत हूँ, स्त्री हूँ। अबला मन स्त्री को कहा जाता है, भोरी माने भोली। हम तो भोली अबलाएं हैं, स्त्रियां हैं हम, यानी गोपियाँ। गुर चाटी जो पागी, और हम हमारी हाल क्या है, हमारी वही स्थिति है कि जिस जब जैसे गुड़ में गुड़ में चींटियां जब अपना पैर गड़ा देती हैं और उस गुड़ से बाहर फिर नहीं निकल पाती हैं, गुड़ में फंस जाती हैं, वही हाल हमारी है कि कृष्ण के प्रेम से हम लोग नहीं निकल पाऊंगी। कहने का मतलब कृष्ण के प्रेम को छोड़ ही नहीं सकती। जिस प्रकार से चींटी गुड़ में अपना पैर उसके लालच में पड़ करके, गुड़ के लालच में पड़ करके अपना पैर गड़ा देती हैं और फिर उससे निकलना मुश्किल हो जाता है, वही हाल हम गोपियों का है कि कृष्ण के प्रेम में पड़ करके अब इससे निकलना मुश्किल हो गया है। कहने का मतलब इसको छोड़ नहीं सकती हूँ। तो इस पद की व्याख्या आप लोग देख चुके होंगे और हमें विश्वास है कि आप लोगों को समझ में भी आया होगा। इसके आगे का पद देखते हैं। मन की मन ही मांझ रही, मन की मन ही मांझ रही। गोपियां कह रही हैं उद्धव से, क्या कह रही हैं कि मन की मन ही मांझ रही, कि मन की बातें तो मन में ही रह जाती हैं। क्या कह रही हैं कि मन की बातें, हमारे मन की बातें तो मन में ही रह जाती हैं। कहिए जाए कौन पे उधौ, हे उद्धव कहिए जाए, कही जाए मतलब ये बातें कही जाए कौन पे उद्धव, मतलब किससे, किससे, जो मन में हमारे, हमारी मन में जो बातें हैं किससे कही जाए। ना ही परत कही, ये कही नहीं जा रही है, कह मतलब कहा नहीं जाता है।
अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। यहाँ देखिए अ अ अ अ कई बार आया है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। तो अलंकार की दृष्टि से तो सभी पद महत्वपूर्ण हैं। कई अलंकार जो जो पहला देखे उसमें उदाहरण अलंकार था, श्लेष अलंकार था और कई अलंकार थे, तो अलंकार की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो देखिए <clears throat> दो लाइन देख चुके, तीसरी देखते हैं। अवधि आधार आस आवन की तन मन बिथा सही। अवधि, अवधि का मतलब आने की अवधि जो होती है। आधार मतलब वही आधार था जो कृष्ण के आने की अवधि थी, वही हम लोगों के लिए आधार था, गोपियाँ कह रही हैं। आस आवन की, ये आशा, ये जो आशा थी आने की अवधि, यही तो आधार थी। तन मन बिथा सही, इसी से हम हम गोपियों ने इतने दिनों तक क्या सही, व्यथा, बिथा मतलब कष्ट को सहा इतने दिन तक। अब इन जोग, अब इन जोग संदेशन सुनि सुनि बिरहिन बिरह दही। क्या कह रही हैं यहाँ पे कि अब इन जोग संदेशन सुन सुन, कि अब ये योग की बातों को सुन सुन करके, योग के संदेश को सुन सुन करके बिरहिन बिरह दही, हम बिरहिनियाँ तो और बिरह में जलने लग गई हूँ। क्यों और बिरह में जलने लगी? जो ये संदेश तुम लेकर आए हो, ज्ञान, ये मतलब भगवान से, भगवान के भक्ति में लगने के लिए, यानी योग का संदेश जो लाए हो, इसको सुन करके हम गोपियाँ तो और भी और विरह में जलने लगी। चाहत होती गुहार जित जितहिते उत ते धार बही। चाहती होती, चाहती थी, क्या चाहती थी? गुहार जीते थे मतलब उधर से क्या आएगा, कृपा होगी, किस कहाँ से? कृष्ण की तरफ से कृपा होगी, गुहार सुनेंगे। उतते धार बही, जिधर से हम गोपियाँ समझ रही थी कि कृपा होगी, मतलब सुनी सुना जाएगा, हमारी बातों को सुनेंगे, उतते धार बही, वहाँ से तो उल्टी धारा बहने लगी, उल्टी धारा बहने लगी। उल्टी धारा का मतलब हम तो प्रेम मार्ग को समझ रही थी, प्रेम मार्ग हमें अच्छा लग रहा है, लेकिन वहाँ से तो ज्ञान मार्ग उल्टा हमारे लिए हो गया, उल्टी धारा बहने लगी।
सूरदास अब धीर धरें क्यों? सूरदास जी कह रहे हैं कि गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि अब धीर धरें क्यों, अब धैर्य ही कैसे धारण करूं। मर्यादा न लही, मर्यादा न लही, अब धैर्य ही कैसे धारण करूं जब उन्होंने प्रेम की मर्यादा को ही नहीं समझा। मर्यादा मतलब मर्यादा। अब कैसे धैर्य धारण करूं जब कृष्ण ने प्रेम की मर्यादा को ही नहीं समझा, तो कैसे धारण धैर्य धारण कर सकती हूँ। तो ये भी आप लोगों को समझ में आया होगा, हमें विश्वास है। तो अगला देखते हैं।